नमस्कार दोस्तों, सही मार्गदर्शन और कड़ी मेहनत से हर मंजिल तक पहुंचा जा सकता है और हमारी हमेशा यही कोशिश रहती है कि आप तक सही मार्गदर्शन पहुंचाया जाए। हमारे शो सक्सेस स्पीक्स में आज हम आपको ऐसी ही एक शख्सियत से मिलाने जा रहे हैं। ये हैं कासिम अबीदी। इन्होंने साल 2015 की सिविल सेवा परीक्षा में एक सौ छियासीवां स्थान प्राप्त किया है। हमेशा की तरह हमारे साथ हैं हमारे एक्सपर्ट AK Mishra और देश के कोने-कोने से आए वो छात्र जो सिविल सेवा परीक्षा देना चाहते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के हमारे सक्सेस स्पीक्स की। कासिम, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में। जैसा कि मैंने बताया कि ias और एक सपना होता है लोगों का, तो इस सपने की शुरुआत आपकी कहाँ से हुई?
बचपन से ही आ, मेरे मामा जी जो हैं वो सिविल सर्विसेज में हैं, वो आईआरएस ऑफिसर हैं। तो उनको देख करके हम लोग बड़े हुए, तो वो एक इंस्पिरेशनल सोर्स रहे, मोटिवेशनल सोर्स रहे, रोल मॉडल रहे एक तरह से। मेरे चाचा जी, उन्होंने भी सिविल सर्विसेज की तैयारी किया है, तो ये दोनों लोग तो मेरे लिए सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन रहे। बाकी पिताजी बचपन से ही आ, उनका ये एम था कि मैं बड़ा होकर के Civil Servant बनूं। हम लोग क्योंकि गांव से बिलोंग करते हैं, वहाँ पर मैं देखता था छोटी छोटी बातों के लिए लोगों को कितना परेशान होना पड़ता था। तो बचपन से ही कहीं ना कहीं ये था कि आगे चल के कुछ ऐसा कर सकूं, इनके लिए कुछ कर सकूं। तो ये सब चीज़ें बहुत बड़ा मोटिवेशनल सोर्स रही मेरे लिए।
अच्छा, तो के कहाँ से शुरुआत हुई, कैसे जब आपने बचपन से ही डिसाइड कर लिया कि मुझे सिविल सेवा परीक्षा देनी है और एक सिविल सेवक बनना है, तो कितना मार्गदर्शन कैसे ढूंढा, कैसे कहाँ से शुरुआत करें, कैसे तैयारी करें, कैसे शुरुआत करें?
देखिए, बचपन से ये तो पता था कि फाइनली डेस्टिनेशन ये है, लेकिन जर्नी कहाँ से होनी है, किस तरीके से होनी है, ये नहीं पता था। क्योंकि जौनपुर से बिलोंग करता हूँ, यूपी के जौनपुर से बिलोंग करता हूँ, तो वहाँ पर उस तरह की फैसिलिटीज़ नहीं थी कि मैं बहुत अर्ली स्टार्ट में ले पाता। तो ट्वेल्थ करने के बाद ये हुआ कि भाई क्या करना है, आगे क्या करना है, किस तरीके से आगे करियर को आगे बढ़ाना है। तो मेरे दो तीन फ्रेंड्स थे, तो वो engineering करने जा रहे थे, तो उन्होंने बोला भाई आगे क्या करना है, तो मैंने बोला चलो engineering कर लेते हैं। तो इस तरह से मैंने IIT JEE की तैयारी की। फॉर्चुनेटली मैं IIT JEE में सेलेक्ट हुआ। फिर मैंने IIT BHU से मैंने engineering किया, और फिर engineering करने के बाद फिर वहाँ पर मुझे एक अच्छा एनवायरनमेंट मिला। IIT BHU में कई सारे आ, मेरे फ्रेंड्स थे जो सिविल सर्विस तैयारी कर रहे थे, उनके उनके भाई थे, उनके दोस्त थे जो तैयारी कर रहे थे, उनसे इंटरेक्शन हुआ। तो उन्होंने बताया कि यहाँ पर इस, इस ये स्टडी मटेरियल है, तो वहाँ पर एक मुझे वाइडर एक्सपोजर मिला एक तरह से कह सकते हैं आप। और फिर उसके बाद मैं वहाँ से engineering कंप्लीट करके मैंने जॉब नहीं लिया, फिर मैं यहाँ पे दिल्ली आया, मैंने दिल्ली में तैयारी किया।
तैयारी करी।
हाँ जी।
जी सर, बड़ा एक इंटरेस्टिंग सी बात सामने आ रही है कि अक्सर मैंने देखा है कि लोगों के एक बड़ा रॉन्ग नोशन होता है कि आपको बहुत ब्रिलियंट स्टूडेंट होना पड़ेगा, या शुरू से ही एकदम आपका गोल डिसाइड हो और बहुत अच्छे स्टूडेंट तभी आप ias बन सकते हैं। पर कासिम ने जैसा बताया कि एक एवरेज स्टूडेंट थे और बारहवीं में दोस्तों ने बोला चलिए इंजीनियरिंग करते हैं और इंजीनियरिंग करनी शुरू करी और वहाँ से फिर पिकअप हुआ। तो ये कितना सही और गलत है कि आपको बहुत ब्रिलियंट होना ही ज़रूरी है और बहुत अर्ली स्टार्ट मिलना ज़रूरी है तभी आप ias बन पाएंगे?
देखिए, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन का नेचर ऐसा है जिसमें और सिविल सर्विसेज की रिक्वायरमेंट इस तरह की है जिसमें मैं हमेशा कहता हूँ कि इसमें विद्वान नहीं बुद्धिमान चाहिए। तो कहने का मतलब है कि आज तक यूपीएससी ने भी कोई मिनिमम परसेंटेज का क्राइटेरिया सिविल सर्विसेज में नहीं रखा है कि आप इतने परसेंट नंबर लेके आएंगे तभी आपको एग्जामिनेशन में अपीयर होने देंगे।
जी।
एनीबडी, चाहे उसका थर्ड डिवीजन है, फर्स्ट डिवीजन है, टॉपर है, सबके सब अलाउड है इस एग्जामिनेशन देने में। मैं इसमें ये कहूँगा कि ये ठीक है कि एक सिंसियरिटी होनी चाहिए, लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं कि कोई कैंडिडेट बहुत ज़्यादा मेरिटोरियस और टॉपर रहा हो तो वही जाकर के ias बन सकता है। वो इसमें एक बेसिक प्रैक्टिकल होने की ज़रूरत है, एक एक पावर डेवलप करनी जिसको कहते हैं decision making power, problem solving attitude, एक लीडरशिप क्वालिटी, जो बेसिक ट्रेट्स हैं। तो एग्जामिनेशन का सिलेबस कुछ इस तरह से डिज़ाइन है कि जब कहीं कोई भी कैंडिडेट तैयारी करता है या प्री से मेन से इंटरव्यू तक गुजरता है तो वो प्रोसेस अपने आप उसमें एक ट्रांसफॉर्मेशन ला रहा होता है और उस ट्रांसफॉर्मेशन को इंटरलाइज करना, उसी को डेवलप करना, उसके हिसाब से इवॉल्व करना कि उसको एज एन एडमिनिस्ट्रेटर डेवलप हो रहा है तो उसका कैंडिडेट का हो सकता है।
बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये सर ने बताई। तो कासिम, आपने इंजीनियरिंग फिर शुरू कर दी और वहाँ से आपको पता चला कि आप ias, आपके मित्रों से और पीयर प्रेशर जो भी था, तो परिवार का क्या रिएक्शन था जब आपने बोला कि नहीं अब फाइनली मैं मैंने इंजीनियरिंग कर ली? क्योंकि जनरली क्या होता है फैमिली बैकग्राउंड और प्रेशर होता है कि आप एक अच्छी नौकरी करें और सेटल हो जाएं, इतना अनसर्टेन और रिस्की प्रोफेशन में घुसना और देना, तो फैमिली का क्या पूरा सपोर्ट रहा?
नहीं, मैं ये कहूँगा कि मैं इस मामले में बहुत फॉर्चुनेट रहा कि मेरी family right from the beginning they were very supportive. My parents, my uncle, all of them were very supportive. शुरू से ही उन्होंने कभी मुझे प्रेशराइज नहीं किया, मुझे कभी फोर्स नहीं किया कि तुम्हें सिविल सर्विसेज ही करना है या तुम्हें जॉब ही करना है। उन्होंने मुझसे ये बोला कि तुम्हें जो भी करना है तुम करो, बस ईमानदारी से काम करो। तो मैंने कहा मुझे तैयारी करना है, मैं, मैं फादर से बोला कि मुझे तैयारी करना है, तो बोले ठीक है तैयारी करो। उन्होंने फिर उसके बाद मुझे कई बार, फिर मैंने फर्स्ट अटैम्प्ट दिया, सेकंड अटैम्प्ट दिया। मैंने शुरू में फर्स्ट अटैम्प्ट मेरा प्रीलिम्स नहीं हुआ था, तो वो यही बोलते थे कि ये एग्ज़ाम थोड़ा इसमें लॉन्ग जेस्टेशन पीरियड है, it's not a hundred metre race, it's a marathon. तो आपके अंदर वो रिस्क टेकिंग एपेटाइट होनी चाहिए, आपके अंदर वो रेजिलियंस होना चाहिए, बाउंसिंग बैक एबिलिटी होना चाहिए कि आप गिर करके फिर दोबारा से आप उठो और फिर से उसी पेस से, बल्कि उससे और अधिक पेस से आप तैयारी करो। तो वो लगातार वो source of motivation, psychological support, financial support, वो सब कुछ मुझे मिलता रहा।
मतलब एक सपोर्ट स्ट्रक्चर ऑलरेडी था।
Exactly.
तो आ, क्या स्ट्रैटेजी थी जब आपने शुरू किया, जब आपने सोचा कि अब मैं तैयारी शुरू करूंगा, जैसे कि आपने बोला कि रेजिलियंस, परसिवरेंस होना चाहिए, पर पहली बार में नहीं पता होता कि हम फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करेंगे या सेकंड में करेंगे, तो तो क्या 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 सोच के शुरुआत की थी?
सोच के तो बस एक ही शुरुआत थी कि आ, मेरे पापा ने बोला था कि भाई रेस का एक उसूल होता है कि once you start a race you have to finish a race, ठीक है, there is no other way out, आप बीच में छोड़ के नहीं भाग सकते। तो ये था कि ये एग्ज़ाम मैंने दिया है, शुरू किया है देना, और मुझे नहीं पता कि आ, ये एग्ज़ाम कब निकलेगा। I will try my level best, but क्योंकि इतना सब्जेक्टिविटी है इस एग्ज़ाम में, थोड़ा बहुत लक फैक्टर, बाकी सब एक्स्ट्रानियस इन्फ्लुएंसेस रहते हैं, तो मुझे ये नहीं पता था कि कब निकलेगा। बट हाँ, एक चीज़ श्योर थी कि मैं इस एग्ज़ाम को दूंगा और इस एग्ज़ाम को निकालूंगा। तो वो चीज़ शुरू से ही दिमाग में थी और उसके लिए मैं प्रतिबद्ध रहा, काम करता रहा। फेलियर्स भी रही, लेकिन बहरहाल अल्टीमेटली मैं लगातार लगा रहा। तो फिर
तो आपका ये फोर्थ थर्ड अटैम्प्ट था, ये फिफ्थ अटैम्प्ट था।
मेरा ये फिफ्थ अटैम्प्ट था।
तो बहुत बड़ी सर बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि फिफ्थ अटैम्प्ट में आके क्लियर करना और रैंक लेना। तो एक चीज़ आपसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि जो क्या मतलब निराशा कभी नहीं हुई कि कभी ऐसा नहीं लगा कि मैं छोड़ देता हूँ, कुछ और कर लेता हूँ?
नहीं जी, बहुत बार निराशा होती है। निराशा होना तो स्वाभाविक है जब आप इतनी दूर तक जाते हैं। मैंने इंटरव्यू भी दिया है इससे पहले, और जब आप उस लेवल तक पहुंच जाते हैं कि इंटरव्यू है, so you are just one mark away from the final goal. तो उस लेवल पर आकर के जब आपको निराशा मिलती है, जब फेलियर मिलती है, तो बहुत बुरा लगता है। ऐसा लगता है कि जैसे बहुत बड़ा कोई आपके साथ कोई हादसा हो गया है। मैं अपनी बात बताऊं पर्सनली, जब मैं मुझे इस तरह की फेलियर्स मिली तो आ, मेरे आ, मैं ये रहता था कि मैं सिक्लूडेड हो जाता था थोड़ा सा आ, अपने में, अपने मुझे टाइम चाहिए होता था खुद से रिजुनवेट होने के लिए, खुद से बातें करता था, मैं मूवीज़ देखता था, इंस्पिरेशनल मूवीज़, दो तीन मूवीज़ थी मेरी, मैं उनको दस दस बार बीस बीस बार मैं उनको देखता था और उनसे मैं इंस्पायर होता था। तो मैं यही कहूँगा कोई भी बंदा जो कोई भी लड़का या एस्पिरेंट है जो तैयारी कर रहा है, वो फेलियोर्स से कभी ना डरे। फेलियोर्स आएंगी पर सक्सेस भी आएंगी। हो सकता है कि वो सक्सेस थोड़ा डिलेड सक्सेस हो, पर अगर आप प्रतिबद्ध हैं, अगर आप गोल के प्रति लगे हुए हैं, उसके पीछे आप परसू कर रहे हैं, उसको ईमानदारी से काम कर रहे हैं, हार्ड वर्क कर रहे हैं, और अगर आपके अंदर ये बाउंसिंग बैक एबिलिटी है, तो you will definitely succeed in this exam.
तो मार्गदर्शन इसमें कितना सही मार्गदर्शन मिलना कितना ज़रूरी है, महत्वपूर्ण है?
मार्गदर्शन मिलना तो बहुत बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आ, ये एग्ज़ाम ऐसा है क्योंकि because it's a generic exam, general आपकी एबिलिटी चेक करता है, तो मटेरियल्स स्टडी मटेरियल बहुत सारे हैं, लिमिटेड मटेरियल नहीं। जैसे engineering में, मेडिकल में you know that कि भाई ये ये बुक्स हैं, आपको ये बुक्स रेफ़र करनी है और आप ये बुक रेफ़र करोगे तो आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा। But it's not the case with UPSC. यहाँ पर लड़के को ये पता होना चाहिए कि भाई क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है। क्या पढ़ने से ज़्यादा ज़रूरी ये है कि क्या नहीं पढ़ना है, because नहीं पढ़ने वाले 99% of the things you don't have to read.
और उसी से वहीं पे मार्गदर्शन, सही मार्गदर्शक,
वहीं पर मार्गदर्शन, वहीं पर मार्गदर्शन ज़रूरी होता है कि टीचर बताए कि इस चीज़ को इतना ही पढ़ना है और यहाँ से पढ़ना है, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है।
वो बहुत बहुत ज़रूरी है। सर बहुत कम ऐसा देखने को मिलता है कि फिफ्थ अटैम्प्ट में आपको सफलता मिली, तो आपकी समझ में क्या आता है कि चार अटैम्प्ट में नहीं हुआ फिर भी आपने पांचवा अटैम्प्ट दिया और आपने उसको क्लियर किया? It's a very big thing sir.
देखिए, upsc भी इस चीज़ को जानती है कि कई बार एक ही अटेम्प्ट में, दो अटेम्प्ट में बहुत जेन्युइन कैंडिडेट शायद सेलेक्ट ना हो पाए, क्योंकि अपॉर्चुनिटी की बात होती है। ऐसा नहीं है कि कोई फर्स्ट अटेम्प्ट में क्वालिफाई कर गया तो बहुत अच्छा ऑफिसर बन जाएगा और जो बाद में क्वालिफाई करेगा वो नहीं बनेगा।
कम अच्छा बनेगा।
रादर मैंने देखा कि जिनकी ग्रिलिंग थोड़ी लंबी होती है, कई अटेम्प्ट के बाद आते हैं तो एक अच्छे ऑफिसर के रूप में वो लोग साबित होते हैं। लेकिन जो इम्पोर्टेंट क्या है कि जो भी गोल बनाया, आप कभी जल्दी आप हार जाते हैं, छोड़ देते हैं, या फिर उसको पाने की तमन्ना है कि मुझे पाना ही है। तो कासिम के साथ जो खासियत ये है कि इन्होंने अपने आप को मोटिवेटेड रखा, इंस्पायर्ड रखा, और इन्होंने ये हार नहीं मानी कि चलो नहीं हुआ तब छोड़ देते हैं, अब क्या करना है आगे। इन्होंने पिक्चर देखी, मोटिवेशनल फिल्म देखा, अपने आप को इंस्पायर किया, खुद से सेल्फ डायलॉग किए कि नहीं तुमको ये हासिल करना है। तो वो एक हर किसी के लाइफ में होता है, ये एक बहुत बड़ा इंस्पिरेशन होता है।
जी जी जी,
और जो भी ऑडियंस और फ्यूचर एस्पिरेंट्स इनकी कहानी को सुन रहे होंगे, देख रहे होंगे, उनके लिए भी एक इंस्पिरेशन होगा कि कई बार अलग अलग बैकग्राउंड से आते हैं बच्चे। मान लीजिए कि इनके एक बैकग्राउंड एक गांव से आया, कई बार स्टार्टिंग के दिनों में उतना एक्सपोजर नहीं मिल पाता है, जब तक कि वो समझ में आता है तब तक कुछ समय निकल चुका होता है, टाइम निकल चुका होता है। तो ऐसी हालत में ये कोई भी हार मानने वाली या डिस्करेज होने वाली बात नहीं है। किसी को जल्द सफलता थोड़ी जल्दी मिल जाती है, किसी को बाद मिलती है। लेकिन मेरा अनुभव रहा है कि जो सिंसियरली किसी ने मेहनत की है तो उसको कुछ न कुछ और अच्छी सफलता मिलती है। और फिर इसके अलावा भी मैं कहूँगा कि यदि उसको सफलता नहीं भी मिली किसी कारण से, तो अपनी ज़िंदगी में कहीं और जाके और सफल हो जाता है।
सफल हो जाएगा। सर ये, ये कासिम ने एक और बात कही और आप हमेशा कहते रहते हैं कि what not to read, क्या क्योंकि मार्केट में बहुत चीज़ें अवेलेबल हैं, तो एक जनरल कैंडिडेट जो एक गांव से आ रहा है वो कैसे इन चीज़ों को फ़िल्टर आउट कर सकता है या कैसे सही मार्ग, एक मार्गदर्शक का भी सही तरह से चुनाव कैसे किया जा सकता है?
ये मैंने देखा है। देखिए, सबसे बड़ी समस्या इस एग्ज़ाम में क्या होती है कि एक डिस्परेशन होता है, डर होता है कैंडिडेट्स को। तो वो सीधा क्या देखते हैं कि अच्छा चार जनरल स्टडीज़ के पेपर पढ़ने हैं, सी सेट पढ़ना है, ऑप्शनल पढ़ना है, और उसके बाद फिर मार्केट में जितनी भी किताबें उपलब्ध हो सकती हैं उनके दिमाग में आता है कि बढ़िया से बढ़िया किताब दे दो। बुक सेलर के लिए भी बढ़िया मौका है कि उनके इमोशन से खेलने का, भाई ठीक है ये भी किताब ले लो, ये भी ले लो, इस टॉपर ने लिखवाया है उसको भी लो, उनकी तो सेल बढ़ रही होती है। बट कैंडिडेट्स के लिए एक बोझ बन रहा होता है। सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है समझना चाहिए कि यूपीएससी का जो सिलेबस डिज़ाइन होता है वो बहुत ही साइंटिफिकली डिज़ाइन किया गया है। कमेटी बैठती है, ढेर सारे रिसर्च होता है, तब सिलेबस को डिफाइन किया जाता है। तो सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है, स्टूडेंट को ध्यान रखना चाहिए कि उनको सब्जेक्ट का अध्ययन करके विद्वान नहीं बनना है, बल्कि जो भी सब्जेक्ट प्रिस्क्राइब किए गए हैं, चाहे ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी जो भी हैं, वो सारे सब्जेक्ट के सिलेबस का अध्ययन करना है, ना कि सब्जेक्ट का करना है। उनको कोई उसमें महारत हासिल नहीं करनी है। हो सकता है उस सब्जेक्ट को उन्होंने ग्रेजुएशन में भी पढ़ा हो, लेकिन शायद वो सारी चीज़ें नहीं पढ़ी हो और उस अंदाज से नहीं पढ़ा हो। जनरल स्टडी का सिलेबस को रखा गया टेन प्लस टू लेवल का, ऑप्शनल सब्जेक्ट का ग्रेजुएशन का, तो उसी रेंज में जाके पहले सिलेबस को देखना, फिर प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन को देखना, और फिर सबसे पहले फंडामेंटल बुक्स का ध्यान करना कि हमारा फंडामेंटल ठीक हो जाए, बेस स्ट्रांग हो जाए।
क्लियर हो जाए।
फिर सिलेबस के रिक्वायरमेंट की, क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट से कहीं लगता है कि थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट की ज़रूरत है, तब जा कर के कुछ एक्स्ट्रा बुक्स पढ़ने की ज़रूरत है कि चलो किसी में स्पेशलाइजेशन की कोई ख़ास रिक्वायरमेंट आई तो, लेकिन बहुत टेन ट्वेंटी परसेंट सिलेबस का एक हिस्सा है जहाँ लगता है कि बहुत एडिशनल स्टडीज़ की थोड़ी एक्स्ट्रा ज़रूरत पड़ती है।
बिल्कुल जरूरत है, अदरवाइज नहीं है।
और आजकल तो देखिए फंडामेंटल के साथ साथ अब क्वेश्चन का नेचर ऐसा हो गया कि मोस्टली करंट अफेयर्स बेस्ड हो गया है, तो कैंडिडेट का एक बार फंडामेंटल क्लियर है और करंट से कनेक्टेड है और थोड़ी कॉमन सेंस को अपना डेवलप कर रहा है तो आंसर आराम से लिख सकता है।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये बहुत चीज़ है।
सक्सेस स्पीक्स में अभी हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, आप कहीं जाइएगा नहीं।
Over 23 years of excellence, more than 3,000 selections in civil services so far. Chanakya IAS Academy, nurturing leaders of tomorrow.
मिलिए सिविल सेवा परीक्षा के सफल परीक्षार्थियों से और जानें उनकी सफलता के राज सक्सेस स्पीक्स के साथ। हर मंगलवार सुबह 9 बजे डीडी नेशनल पर।
अब थोड़ी सी बात हम लोग मेंस की बात करते हैं कि मेंस के स्ट्रैटेजी और प्री के स्ट्रैटेजी, ये दोनों के स्ट्रैटेजी में आप क्या डिफरेंस देखते हैं?
सर मैं मेंस की स्ट्रेटजी और प्री की स्ट्रेटजी में मैं, मैंने सर पहले भी बताया था कि मैं अलग अलग तैयारी नहीं करता, मैं कॉम्पोजिट integrated.
इंटीग्रेटेड प्रिपरेशन होगा लेकिन एक अप्रोच का फ़र्क हो जाता है, तो वो अप्रोच के बारे में जानना चाह रहा हूँ मैं आपसे।
Exactly exactly sir, mains is all about answer writing.
हाँ,
आपको लिमिटेड अमाउंट ऑफ टाइम में, आपको तीन घंटे के अंदर you have to write twenty answers, तो पर आंसर आपके पास नौ मिनट साढ़े नौ मिनट का टाइम बचता है। उस नौ मिनट में आपको आंसर पढ़ना है। आप आजकल तो सर क्वेश्चंस भी बहुत लेंदी क्वेश्चंस होते हैं, तो मिनट के आसपास, मिनट डेढ़ मिनट तो उसमें लग जाता है, पढ़ने में लग जाता है।
पढ़ने में लग जाता है समझने में।
आपको फिर समझना है, उसको कॉम्प्रिहेंड करना है, फिर आपको आंसर स्ट्रक्चर करना है अपने दिमाग में तीस सेकंड के आसपास में फिर लिख।
फिर, फिर उसके बाद लिखना है।
सर इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपने पहले से ही बहुत प्रैक्टिस की हो, घर पे बैठ करके आंसर राइटिंग किया हो, टेस्ट सीरीज़ वगैरह अगर करें तो वो भी अच्छा है, answer writing practice limited amount of time में। तो अगर आपने ये नहीं किया है तो वहाँ पर बहुत it's very difficult to reproduce that. आपको आती होंगी चीज़ें नो डाउट। मेरे साथ भी ये हुआ था कि मुझे फर्स्ट 2013 में मुझे चीज़ें आती थी पर मैं उनको रिप्रोड्यूस नहीं कर पाया क्योंकि मैंने बिफोर हैंड प्रैक्टिस नहीं किया था।
बिल्कुल।
अब हम लोग थोड़ा सा बात करते हैं सब्जेक्ट एक एक टॉपिक वाइज लेकर के, स्पेशली जो एसे का पेपर है वो एक बड़ा अलग अंदाज का हो जाता है। अब तो दो एसे हो गया है, वर्ड लिमिट भी हो गए हैं, स्पेस लिमिट भी हो गया है कि हज़ार बारह सौ के अंदर अब एसे लिखना है, और दो एसे हैं, दोनों का नेचर भी अलग होता है।
बिल्कुल सर।
तो उसमें एक तो ऐसा होता है कि एसे की तैयारी कैसी कैंडिडेट को कैसे करना चाहिए, जो आपने किया वो बताइए।
सर एसे में बहुत मैंने देखा बहुत मिसकंसेप्शन ये होता है कि एसे में आपकी बहुत फ्लावरी लैंग्वेज, बहुत अच्छी इंग्लिश होनी चाहिए, बहुत अच्छे वर्ड्स यूज़ करने चाहिए। सर मुझे ऐसा हिंदी हो या इंग्लिश हो उसमें बहुत अच्छे वर्ड्स इस्तेमाल होने चाहिए।
जिस भाषा में लिखें या हिंदी हो इंग्लिश किसी
और आपकी इंग्लिश के ऊपर जब तक आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी नहीं है तब तक आप एक अच्छा एसे नहीं लिख सकते हैं। सर मुझे ऐसा लगता है ये थोड़ा ओवर रेटेड स्टेटमेंट है।
आप अगर सिंपल वर्ड्स में भी अगर आप अपना थॉट प्रोसेस विद क्लैरिटी अगर आप एक्सप्रेस कर पा रहे हैं तो that would fetch more marks as compare to the other one.
Rather Qasim में ये एक्सपेक्टेड होता है किसी भी सिविल सर्वेंट से, जो एग्जामिनर भी चाहता है कि आंसर ऐसा हो जो कोई भी लैंग्वेज ऐसा होना चाहिए जो कोई भी पढ़ के समझ जाए।
एग्जैक्टली, तो उसके साथ एग्जामिनर के साथ बिल्कुल आपको कनेक्ट करना चाहिए। कोई भी टॉपिक है, कोई भी जो टॉपिक है उसको आप आ, थोड़ा कोशिश ये करें कि उसको छोटे छोटे पार्ट्स में, फ्रेगमेंट्स में बांटें। कोई भी इशू होता है उसके ज़्यादातर जो इशूज़ सोशल इश्यूज़ के ऊपर, जैसे मान लीजिए कोई टॉपिक आ रहा है एजुकेशन का, तो आप अलग अलग डायरेक्शन से उस इशू को टैकल करें। Political dimension, social dimension, economic dimension, इस तरीके से आप जब अपने एसे को छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में बांटते हैं तो स्ट्रक्चरिंग करने में आसानी होती है। दूसरी चीज़ ये है सर कि एसे में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है कि कनेक्टिविटी रहनी चाहिए, जिसको हिंदी में तारतम्य बोलते हैं,
राइट,
तारतम्य।
वो तारतम्य रहना चाहिए। दो पैराग्राफ के बीच में कोरिलेशन होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक पैराग्राफ में आप कुछ बोल रहे हो, दूसरे में कुछ बोल रहे हो, तो थोड़ा सा डिस्कनेक्ट सा लगता है, ऐसा हैफजर्ड सा लगता है। तो उसके लिए ज़रूरी सर ये है कि पहले से आपने कुछ एसे शुरू करने के पहले आपने दस मिनट या पंद्रह मिनट अपने माइंड मैप्स बनाए हुए हैं, पीछे की तरफ रफ स्पेस दी होती है। तो मैं यही सजेस्ट करूँगा, मैं भी क्योंकि करता हूँ, कि आपने पहले ये सोच लिया कि भाई इस टॉपिक, इस एसे में मुझे ये ये टॉपिक्स कवर करने हैं और इन टॉपिक्स में ये ये सब टॉपिक्स कवर करने हैं। तो once you are done with that, तो उसके बाद सर चीज़ें काफ़ी आसान हो जाती है।
शब्दों में पिरोना आसान हो जाता है।
उसके बाद शब्दों में पिरोना आसान होता है। It's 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 very easy once you are done with that mind map, वही एसेंशियल होता है। और उसी में आपको पूरा फोकस्ड वे में कि भाई कैसे हमें इंट्रोडक्शन में क्या करना है, बॉडी में क्या लिखना है, कितने सब हेडिंग्स बनानी है, कितने सब टॉपिक्स इसमें हमको इंट्रोड्यूस करने हैं। क्योंकि अगर आप ऐसे ही लिखना शुरू करते हैं, जैसे mains answer usually answer writing GS की होती है, वो इसमें इस तरह के स्ट्रक्चर नहीं बना पाता है आदमी, वो लिखना शुरू करता है, टाइम की पॉसिटी होती है। लेकिन अगर आप वो चीज़ एस्से में इंट्रोड्यूस करो, because एस्से में you have to write around 800-900 words, तो जब तक आपने इस तरह की स्ट्रक्चरिंग नहीं कर रखी है, तो अगर आप हैफजर्डली लिखना शुरू करोगे तो आपके बीच में ऐसे कोई पॉइंट्स याद आएगा और आपके पास स्पेस नहीं होगी उसको कहाँ लिखें, और थोड़ा सा हैफजर्ड सा लगेगा, डिस्कनेक्ट सा लगेगा।
राइट राइट डिस्कनेक्ट भी हो जाएगा, एक थोड़े हम लोग बात करते हैं कासिम स्पेशली इंटरव्यू के लिए, क्योंकि वो बड़ा आकर्षण होगा स्टूडेंट को सुनने के लिए कि इंटरव्यू कैसा होगा। आपने कितने बार इंटरव्यू दिए?
सर ये मेरा सेकंड इंटरव्यू था सर।
सेकंड, चूँकि आपने दो बार के एक्सपीरियंस गैदर किए हैं, तो आप ये बताइए कि इंटरव्यूअर्स क्या चाहते हैं, आपके हिसाब से क्या लगा आपको?
हाँ सर। सर इंटरव्यूअर सर बेसिक जो ट्रेट्स होते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रेट्स, वो देखना चाहते हैं।
वो देख रहे थे।
आपकी ऑनेस्टी, आपकी इंटीग्रिटी, आप कितने ऑनेस्ट हो अपने थॉट प्रोसेस में, जो बोल रहे हो वो आप कितना मीन करते हो उस चीज़ को, और उनके पास वे होता है वो चीज़ें जानने का। आप क्योंकि वो इतने सीनियर रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, इतने सीनियर पोजीशन पर वो काम कर चुके होते हैं, सो आप you can't hide yourself from them for for.
So You have to be very genuine होना,
for half an hour. Very genuine, very honest. अगर आप में कुछ कमियां हैं तो वो आपकी कमियों को भी सुनेंगे, वो आपकी कमियों को भी सुनेंगे, आपके पॉजिटिव भी सुनेंगे, नेगेटिव भी सुनेंगे, पर आप अपनी कमियों को उनसे हाइड करने की कोशिश मत करो, क्योंकि वो somehow they will manage to get that,
Get it out.
क्योंकि मैं हमेशा मॉक इंटरव्यू प्रैक्टिस पे काफ़ी जोर देता हूँ।
get, get that. Exactly.
आपके हिसाब से सबको क्या लगता है कितनी ज़रूरत है मॉक प्रैक्टिस की
Sir mock practice की बहुत ज़रूरत है। मॉक प्रैक्टिस की अब सर वही चीज़ है कि डिपेंड करता है कि individual, individual to individual depend करता है। कुछ लोगों को सर इंटरव्यू प्रेशर की वजह से बहुत नर्वस हो जाते हैं, तो मैं कहूँगा कि अगर इस तरह की कोई प्रॉब्लम है तो आपको और ज़्यादा से ज़्यादा मॉक प्रैक्टिस करना चाहिए ताकि उससे पहले से दूर हों।
करनी चाहिए ताकि उससे पहले से दूर हो जाए।
कुछ लोग इजी रहते हैं, कुछ लोगों को ज़्यादा इसकी ज़रूरत नहीं है, तो मैं कहूँगा एक दो, पर हाँ फिर भी before attending the actual interview at least two, two और three mocks are essential.
Success Speaks में अभी वक्त हो गया एक छोटा सा ब्रेक लेने का। ब्रेक के बाद देखेंगे हमारा audience round.
Over 23 years of excellence, more than 3,000 selections in civil services so far. Chanakya IAS Academy, nurturing leaders of tomorrow.
मिलिए सिविल सेवा परीक्षा के सफल परीक्षार्थियों से और जानें उनकी सफलता के राज सक्सेस स्पीक्स के साथ। हर मंगलवार सुबह 9 बजे डीडी नेशनल पर। Welcome back Qasim. Success Speaks में अभी वक्त हो गया है हमारे ऑडियंस की तरफ रुख करने का और उनसे जानते हैं कि वो आपसे क्या सवाल पूछना चाहते हैं। प्लीज़, कौन पूछना चाहेगा सवाल?
मैं पूछना चाहूँगा कि एनसीईआरटी जो आधार माना जाता है और एनसीईआरटी की जो शब्दावली है वो मेंस के अंदर जब हम क्वेश्चन हल करते हैं तो वहाँ कितनी कारगर रहती है वो शब्दावली, क्योंकि अलग-अलग राइटर्स और अलग-अलग ऑथर ने क्या है बहुत कुछ लिखा है, तो उनकी शब्दावली और हमारे बोलचाल की शब्दावली और एनसीईआरटी की शब्दावली में क्या समायोजन करके उसका उत्तर लिखना अच्छा रहेगा या फिर सिर्फ एनसीईआरटी की शब्दावली को ही प्रयोग में लिया जाए?
आ, नहीं, एनसीईआरटीज़ में जो शब्दावली यूज़ होती हैं वो वो तो academicians point of academic point of view से होती हैं। आप जब आंसर लिखते हैं तो आप अपने थॉट प्रोसेस आप उसको इस्तेमाल करते हैं, और मैं तो यही कहूँगा कि आप अपनी लैंग्वेज स्टाइल डेवलप करें और आप अपनी भाषा में ही आंसर लिखें। शॉर्ट, सिंपल, क्रिस्प, और एनसीईआरटी की शब्दावली यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और एग्जामिनेशन प्रेशर में जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है, तीन घंटे में आपको बीस आंसर लिखने होते हैं, तो उस क्रक्स सिचुएशन में आप लिख भी नहीं पाएंगे। आप वही लिखेंगे जो कि आप जिस तरीके से आप लिख, जो नेचुरल जो आपका जो फ्लो है आप उसी फ्लो से लिखेंगे, और मेरे ख्याल से वो इट्स बेटर।
नेचुरली जो आपका
मेरा क्वेश्चन मिश्रा सर से है। मैं पूछना चाहूँगा सर, हिंदी माध्यम के विद्यार्थी अक्सर इंटरव्यू के मामले में ये सोच रखते हैं कि वहाँ अंग्रेजी भाषा का ज़्यादा प्रयोग होता होगा, और चूँकि बोलचाल में भी अंग्रेजी शब्दों का ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो क्या ये मिक्स जो भाषा है जो हिंदी इंग्लिश हम बोलते हैं रात दिन, इस भाषा से ही क्या है कि वहाँ इंटरव्यू में फ़ायदा होगा या फिर हमें अंग्रेजी को और ज़्यादा क्या है कि प्रबल बनाना होगा?
देखिए, सबसे पहले इम्पोर्टेंस ऐसा नहीं किसी मीडियम को ज़्यादा दिया जाता है, लेकिन हाँ कुछ मेंबर ज़रूर होते हैं वहाँ जिनको हिंदी शायद समझ में ना आए, तो साथ साथ में ट्रांसलेटर भी बैठे होते हैं। लेकिन जहाँ तक आपने लैंग्वेज की बात की, इंडिया में अब बिल्कुल हंड्रेड परसेंट शुद्ध हिंदी बोलने की जो आदत तो ऐसे भी बोलचाल की भाषा में नहीं है। तो यदि बहुत आलंकारिक और शुद्ध भाषा बोला जाए तो बहुत लोग को समझ में नहीं आएगा, इंटरव्यू में तो बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। इसलिए जो बोलचाल की भाषा है उसमें बहुत ज़्यादा पूरे पूरे सेंटेंसेस, बड़े बड़े सेंटेंसेस इंग्लिश में ना इस्तेमाल करके हिंदी में रखें। लेकिन यदि इंग्लिश के शब्द कुछ आ जाते हैं तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, और जो सबको समझ में आ जाए वो भाषा बोलनी चाहिए, क्योंकि वो भाषा के टेस्ट नहीं ले रहे हैं, बल्कि वो ले रहे हैं अपनी कम्युनिकेशन की, आप जो कहना चाह रहे हैं वो सही ढंग से कह सकते हैं या नहीं कह सकते।
सर मेरा क्वेश्चन ये है आपसे कि मेंस में जैसे हमको कोई क्वेश्चन दिया जाता है डेढ़ सौ वर्ड में या तीन सौ वर्ड में, तो उससे हम कम में अगर लिखें तो क्या हमें हमारे मार्क्स कट सकते हैं?
बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है कि भाई साढ़े तीन सौ वर्ड की लिमिट है और आपने दो सौ में या तीन सौ में ही ख़त्म कर दिया, तो क्या ये नेगेटिव मार्किंग का
एग्जैक्टली. मैं ये कहूँगा कि जैसे वर्ड लिमिट अगर मान लीजिए 200 की है तो आप अराउंड 150, 160, 140 इस लिमिट में आप जा सकते हैं।
सेफ है?
पर मैं ये नहीं कहूँगा कि आप 150 वर्ड लिमिट हो तो आप 50 वर्ड्स में ही अपने आंसर पूरा कर दे, वो भी नहीं सही है। आ, आपको वर्ड लिमिट अगर उन्होंने दे रखी है, कुछ कुछ क्वेश्चन में नहीं भी दी होती है, जहाँ पर वर्ड लिमिट दे रखी होती है तो आप कोशिश कीजिए कि ऑब्वियसली वो उन्होंने हायर लिमिट दे रखी होती है। अगर वो बोल रहे हैं 200 वर्ड तो maximum you can write is 200 word, not more.
200 words,
अब तो इसमें प्रॉब्लम भी नहीं होती क्योंकि अब लिमिटेड स्पेस होता है आपके पास, वो कंबाइंड क्वेश्चन का आंसर कॉपी होती है तो आपके पास स्पेस नहीं होता है।
स्पेस भी लिमिटेड है,
अगर आपको 20 आंसर्स अगर आपको with well within the time limit लिखने हैं तो आपके पास 170 180 वर्ड से ज़्यादा आप वैसे भी नहीं लिख पाओगे, तो आप ब्रीच नहीं करोगे word limit. But make sure कि आपको सारे आंसर्स अटेम्प्ट करने हैं, जितने जितने भी क्वेश्चन पूछे हैं आपको, जिसमें कम आता है, जिसमें आपको आप श्योर नहीं हो, उसमें भले ही आप थोड़ा सा कम लिखो, पर आपको अटेम्प्ट सारे आंसर्स कर क्वेश्चंस करने हैं।
कम लिख दें। कासिम, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपकी जो क्षमता है वो और उभर कर बाहर आएगी। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे शो में आने के लिए।
Thank you.
सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे शो में आए और इतना कीमती समय हमें दिया। ये था आज का हमारा सक्सेस स्पीक्स। उम्मीद करते हैं कि हमारा शो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगले हफ्ते आज ही के दिन इसी समय पर आपसे होगी फिर मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय।